नहीं हो जिस डिजीज का कम्युनिकेशन किससे होगा भाई? पैथोजन से होगा, वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई, अलगाई, यही तो होगा ना। और वेक्टर में जो मॉस्किटो हो गए, कुछ किसी का रेट होता है, किसी का पिस्सू होता है, जो वेक्टर्स है वो हो गए। तो और नॉन कम्युनिक नॉन कम्युनिकेबल, जो कम्युनिकेबल नहीं करता है, सबसे बड़ा आपका क्या कहते हैं, ओबेसिटी आ गया इसके अंदर, हैं, पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस नहीं आता, बल्कि अस्थमा आएगा इसके अंदर में आपका, हार्ट प्रॉब्लम सारे आएंगे इसके अंदर में, सीडेंट्री लाइफ की वजह से जो आती है, डायबिटीज़ आएंगे इसके अंदर में, कैंसर्स आएंगे इसके अंदर में, यानी जिसका कोई एक पैथोजन रिस्पॉन्सिबल नहीं है, समझ रहे हो ना, वो इसके अंदर में आते हैं नॉन कम्युनिकेबल का अंदर, ठीक है। वो तो खैर लेंदी हो जाएगा, ये सब चीज़ें आप लोग को एकदम वो होना चाहिए, समझ गए। अब आइए, तो ये क्या करती है कि ठीक है, एज सच जो हेल्थ प्रोग्राम चल रहा है चलने दीजिए, एनआरएचएम एनएचएम जो एक प्रोग्राम बनाया, इसको अम्ब्रेला, यानी सारे प्रोग्राम को उस सारे नाम को यहाँ पे लिख दिए, सारे प्रोग्राम को इसके अंडर में कर दिया, यानी सुपरविजन की एक बॉडी यही बनेगी, तो इसीलिए इसको बोलते हैं अम्ब्रेला प्रोग्राम, समझ गए। अब उसी के अंडर में क्या आता है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, समझ गए। एनएचएम के अंडर में यूनिवर्सल, यहाँ पे जैसे यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम भी आ जाएगा, यहाँ पे आपको आरसीएच भी आ जाएगा, यहाँ पे टीबी इराडिकेशन प्रोग्राम भी आ जाएगा, या जितना उधर बताया है वो सारे, ये सब इसके अंदर में। तो चूंकि यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम जो है ये भी पार्ट है किसका, आरसीएच का, reproductive and child health care, reproductive and child. Question पूछेंगे इसमें, पूछा जा सकता है कि यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के कंपोनेंट्स क्या हैं, तो कंपोनेंट्स आपको तो नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल हो गया, अब वो किसके क्या कहते हैं पार्ट है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम एक्चुअल में आरसीएच के पार्ट है, समझ गए यही। अब यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम ये क्या है, ये प्रोग्राम 1985 में मई में शुरू हुआ था। It start in India 1985 to dedicate Shrimati Indira Gandhi. Indira Gandhi ji को डेडिकेट करने के लिए ये 84 में शायद उसकी डेथ हुई थी ना, इंदिरा गांधी की डेथ 84 में हुई थी ना, हाँ 84 में हुई थी, उसी पे तो उसको 85 में उसके लिए इसने वो किया कि ये अब एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि भाई कब शुरू हुआ, किसको डेडिकेट किया गया, तो इंदिरा गांधी को डेडिकेट किया गया। और ये क्या है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, ये इंडियन वर्जन है ईपीआई का, एक्सटेंडेड क्या है, क्या है इसका full form? Extended programme of immunisation, expanded programme of immunisation. लिखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे सबके।
एक्सटेंडेड से
Expanded, expanded
Expand
programme of immunisation, ये इंटरनेशनल प्रोग्राम है। ये जो है इंटरनेशनली डब्ल्यू एच ओ ने 1974 में लॉन्च किया था। डब्ल्यू एच ओ ने 1974 में इम्यूनाइजेशन को लेकर के सिक्स मेजर डिजीज थे, सिक्स मेजर डिजीज को ध्यान में रखते हुए एक प्रोग्राम हेल्थ चलाई डब्ल्यू एच ओ ने, वो एक्सटेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन कहलाता है, समझ गए? तब ये क्वेश्चन आ सकता है। अब इसमें जो है सिक्स मेजर डिजीज को कवर किया गया है। सिक्स मेजर डिजीज क्या क्या है याद रखने के लिए, डीपीटी, एमपीटी, ऐसे याद रख लीजिए, डीपीटी, एमपीटी। छह बीमारी ऐसी है जिसको डब्ल्यू एच ओ ने अपने अंडर में लिया कि भाई इसका इरेडिकेशन होना चाहिए या इसके खिलाफ जो है इम्यूनाइजेशन होनी चाहिए पूरे वर्ल्ड में। तो इस सिक्स डिजीज का इम्यूनाइजेशन पूरे वर्ल्ड में जो एक्सटेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन के तहत हुआ है, उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में लागू हुआ डब्ल्यू एच ओ ने, लेकिन इंडिया कब लागू कर रही है? चार साल के बाद, जनवरी नाइनटीन सेवेंटी एट में। तो अब क्वेश्चन यहाँ पे ये बन सकता है कि ई पी आई या expanded programme of immunisation when E P I launch in India, India में सेवेंटी एट, जनवरी सेवेंटी एट में ये लॉन्च हुआ आपका, ठीक है। तो अब कहेगा कि क्या-क्या बीमारी का कवर किया
1978 में सर।
जी, जनवरी नाइनटीन सेवेंटी एट में,
और डब्ल्यू एच ओ क्या था उन्नीस सौ चौहत्तर।
हाँ W H O उन्नीस सौ चौहत्तर में, हाँ
W H O
हाँ उन्नीस सौ चौहत्तर।
ठीक है, चाहिए तो उसका डेट भी लिखिए, मई उन्नीस सौ चौहत्तर है डब्ल्यू एच ओ का, ठीक है। और इंडिया में यू आई पी जो नाइनटीन एट्टी फाइव में नवंबर में हुआ था, ये डेट अगर महीना पूछ लेगा तो फिर वहाँ हम अब सब
जनवरी 1985 EPI सर।
ईपीआई मई, मई 1974 में डब्ल्यू एच ओ ने इम्प्लीमेंट किया और इंडिया ने कब किया?
जी।
जनवरी 1978 में।
जी।
ईपीआई जनवरी 1978 में हुआ और उसी ईपीआई को 85 में, नवंबर 85 में नाम क्या बताया?
EPI name change in 1985।
हाँ, ईपीआई को किस में कन्वर्ट कर दिया? यूआईपी, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, नवंबर 1985 में। किसके रिस्पेक्ट में, किसको डेडिकेट किया गया? श्रीमती इंदिरा गांधी को। क्लियर
यूपीआई में चेंज कर दिया गया।
जी?
यूपीआई डेडिकेट।
आगे बढ़े।
जी सर।
हमने ये बताया, बताइए कुछ आइडिया है इसको? डीपीटी, चूंकि ये वैक्सीन भी है, डीपीटी एज सच वैक्सीन ही बनता है डीपीटी, तो याद करना आसान हो गया, समझ गए। अब इसको कुछ लोग ऐसे भी याद करते हैं, DPT MTP, medical termination of pregnancy से याद कर लेते हैं, करते हैं ना। अब जैसे याद करना चाहिए, अब मुझे तो आसान ये वाला लगा इसलिए मैंने अपने वक्त में ऐसे ही याद किया था एमपीटी। तो ये हो गया डिप्थीरिया, कंफ्यूज मत कीजिएगा। डीपीटी में जो डीपीटी वैक्सीन है क्या है, उसमें तीन वैक्सीन है, डिप्थीरिया के, पर्टुसिस के और टेटनस के, ठीक है। ये टी और इस टी में कंफ्यूज मत कीजिएगा, यहाँ पे ट्यूबरकुलोसिस है, समझ गए।
जी।
एमटीपी में या एमपीटी में ये क्या है?
मीजल्स।
मीजल्स, और ये P polio, very good, polio और टी ट्यूबरकुलोसिस।
पोलियो।
ये छह मेजर डिजीज को उस वक्त डब्ल्यू एच ओ ने लिया था, तो हमारे इंडिया में भी 78 में लॉन्च कर दिया गया। लेकिन टाइम टू टाइम, जैसे अभी नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में बहुत सारे आपको ऐड कर दिए गए हैं, वो सब अभी हम बताएंगे आपको कि क्या-क्या ऐड किया गया है, और भी बहुत सारी वैक्सीन्स को ऐड किया गया है। इतना क्लियर है? बर्थ क्या देंगे? बीसीजी, सॉरी, ठीक है, OPV zero dose, hepatitis B, ठीक है। अब ये बर्थ कहाँ पे है? अगर इंस्टीट्यूट में हो रहा है, जनरली बर्थ घरों में तो दे नहीं पाते हैं, घर में तो बाद में देंगे ना, लेकिन जो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी होती है तो बर्थ टाइम में बीसीजी दे दिया जाता है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन पूछेगा कि बीसीजी कब देते हैं या पैदाइश की कितनी देर बाद दे सकते हैं, तो पैदाइश के फौरन बाद से लेकर के एक साल तक कभी भी दे दीजिए। कहाँ पे देते हैं?
BCG
हाँ, यहाँ क्या है, लेफ्ट या राइट, किस में देते हैं? क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछते हैं।
right.
लेफ्ट साइड में बीसीजी लेफ्ट आर्म पे, लेफ्ट अपर आर्म पे क्या देते हैं? इंट्रामस्कुलर देते हैं, क्या देते हैं? आईवी देते हैं, क्या देते हैं? इंट्राडर्मल देते हैं। ये क्वेश्चन है, इंट्राडर्मल। तभी तो वहाँ पांच जैसा निशान बोलते हैं ना, पांच बचपन में बोलते हैं तो पांच वो क्या है, वो स्किन डर्मिस के नीचे देते हैं, इंट्राडर्मल हो गया, समझ गए। कितनी डोज देते हैं, कौन सी देते हैं? ये दोनों डोज बीसीजी की है, ठीक है, या जनरल वैक्सीन की डोज वन एम एल है, है ना। लेकिन जनरली बीसीजी जो है इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी में यानी बर्थ के वक्त में सिर्फ पॉइंट फाइव एम एल देते, क्योंकि बच्चे का स्किन बहुत सॉफ्ट होता है, अगर वन एम एल वहाँ पे नहीं रह पाएगा, इस वजह से इसको पॉइंट फाइव एम एल देते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो है पॉइंट फाइव एम एल बर्थ के वक्त में जो दिया तो कितना दिया, पॉइंट फाइव दिया। उसके बाद सिक्स वीक में, है, टेन वीक में जो सिक्स नहीं, अगर बच्चा सपोज कीजिए कि बर्थ के वक्त में बीसीजी नहीं लिया है तो बाद में जब कभी आएगा, समझ गया, एक महीने के बाद, तो उसको वन एम एल लगेगा, ठीक है। चलिए अब आइए एट सिक्स वीक, यहाँ पे क्या देंगे? ओपीवी, बीसीजी अगर नहीं पड़ा है तो बीसीजी देंगे, OPV first dose, DPT first dose, hepatitis, sorry hepatitis B first dose, साथ में हिब वैक्सीन, ठीक है, रोटा वायरस, फ्रैक्शनेट आईवीपी। यहां तक आप लोग को मालूम था, ठीक है,
H I P one क्या है सर?
हाँ बता रहे हैं, यहां तक आप लोग को मालूम होगा हेपेटाइटिस तक।
जी।
आगे जो है अब ये क्या है, ये सब ऐड हुए हैं, नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में ऐड हुए हैं। Hib vaccine, Haemophilus influenza, full form क्या है इसकी? हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा। आ, यहाँ पे तो जान ही रहे हैं सबका, ओपीवी ओरल पोलियो वैक्सीन, ठीक है। इसको दूसरा नाम क्या है?
इसका
कौन सा है?
सर।
आईपीवी क्या है? वो भी तो है ना भाई, ओरल पोलियो, वो से क्या है? ओरल पोलियो वैक्सीन, इसका दूसरा नाम सेबिन है, याद कर लीजिए, रट लीजिए, ये पूछता है। और आईपीवी, आईपीवी ये क्या है? ये भी पोलियो की वैक्सीन है। क्या है? आई से क्या मतलब हुआ
Intra
बताइए? इंट्रामस्कुलर,
intramuscular polio vaccine.
हाँ जी नहीं, क्या है इसका?
P V नहीं नहीं intradermal polio vaccine.
मैं भी भूल गया क्या है।
Sir Salk Sabin इसका ओपीवी।
ठीक है, आई से क्या होगा? इनएक्टिवेट पोलियो वैक्सीन। ये है, ये क्वेश्चन आ सकता है, ये तो बहुत कॉमन क्वेश्चन है। साक और सेबिन कौन सा है?
Inactivate polio
ठीक है, सेबिन हो गया आपका
O P V.
OPV, IPV हो गया साक। तो अब आइए, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा पहला डोज, रोटा वायरस पहला डोज। मालूम है किसके लिए देते हैं रोटा वायरस? डायरिया डिसेंट्री के लिए होता है ना, वायरल के वजह से ज़्यादा बच्चों में जो है ये डायरिया डिसेंट्री होते हैं।
Ji ji.
उसके बाद ये है फ्रैक्शनेट IVP,
Fractionate I V P.
OPV IVP या ओपीवी बोल, इसको आईपीवी भी बोल सकते हैं, आईवीपी बोलते हैं generally, IPV, I, IPV sorry, fractionate IPV, OPV IPV होता है ना सर, यार फिर वही लिख दे रहे हैं आईपीवी। ठीक है, फ्रैक्शनेट इनएक्टिवेट पोलियो वैक्सीन, ये क्या हो गया? Pneumococcal conjugate vaccine, pneumococcal conjugate vaccine, ये आपका सिक्स वीक में होगा।
Conjugate vaccine.
उसी तरह से आपका दूसरा कब जाएगा? टेन वीक में।
B C G का भी बता दीजिए।
यहां पे क्या होगा? OPV second, DPT second, hepatitis B second, Hib vaccine second, rota virus second. ये नहीं लगेगा, ये नहीं लगेगा। ठीक है, लिख लिया। उसी तरह से
पांच वैक्सीन लगेगा।
एट 14 वीक OPV, DPT, hepatitis B three, Hib vaccine 3, rotavirus 3, ये लगेगा, फ्रैक्शनेट IPV 2 और न्यूमोकोकल कंजुगेट 1,
टू है भी
सॉरी 2। क्लियर है? अब क्वेश्चन क्या आ सकते हैं, कौन से टाइम में कौन सा लगता है। अब सपोज कीजिए एक क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी OPV की कितनी डोज लगती है, ये भी तो क्वेश्चन बन सकता है ना। तो अब तक देखा कितना, 1 2 3, 3 डोज लग गया और एक 4 डोज लग गया। कब तक के लिए? 14 वीक तक के लिए। फिर अभी आगे देखेंगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा इसको थोड़ा सा, हेपेटाइटिस बी अगर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी में लगता है, ठीक है, हेपेटाइटिस बी अगर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी में लगता है तो वो हेपेटाइटिस बी वन कहलाएगा और सेकंड वाला बी टू कहलाएगा। थर्ड वाले में हेपेटाइटिस नहीं देंगे, इस वाले में हेपेटाइटिस देंगे। क्लियर है? यानी अगर बर्थ के टाइम में हेपेटाइटिस बी दिया है, 3 ही डोज देना है, हेपेटाइटिस बी की 3 ही डोज देनी है, समझ गए। अब 3 डोज में क्या करते हैं, जो मेन डोज है, बूस्टर की बात नहीं कर रहे हैं, हेपेटाइटिस बी कितना भी इंजेक्शन लग सकता है। क्वेश्चन दो तरह से पूछे जा सकते हैं कि यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में हेपेटाइटिस बी के कितने टीके लगते हैं, या क्वेश्चन ये कर सकता है कि हेपेटाइटिस बी के टोटल कितने टीके लग सकते हैं, ये भी तो एक क्वेश्चन बन सकता है। तो कितने भी लग सकते हैं, इसमें कोई ये नहीं है। बूस्टर डोज लगेंगे ना, बड़े लोग भी लगाते हैं हेपेटाइटिस बी का, लगाते हैं ना। जब आप बाहर जाएंगे तो आपको बहुत सारे वैक्सीनेशन भी मांगते हैं बाहर वाले, समझ गए। तो hepatitis B national immunisation schedule के अलावे भी लगते हैं, तो उसका काउंट नहीं है। क्वेश्चन देखिए कि पूछ किस तरह से रहा है। अगर ये पूछ रहा है कि नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में हेपेटाइटिस बी के डोज कितने लगते हैं, तो 3 होगा। कब कब होगा? अगर इंस्टीट्यूशनल दे दिया है तो 1 वहां हो गया, दूसरा 6 वीक में होगा, तीसरा जो है आपका 14 वीक में होगा। इस वाले में 10 वीक में स्केप कर जाएगा, 10 वीक में नहीं होगा। अगर सपोज कीजिए ये यहाँ पे नहीं पड़ा है तो फिर यहाँ पे बी वन हो जाएगा, फिर ये बी टू रहेगा, ये बी थ्री हो जाएगा। क्लियर? चलिए अब आगे और कितने पे आता है? 9 मंथ पे।
इसमें क्या लगेगा? मीजल्स या एम आर वन लगेगा। साथ में इसको देते हैं विटामिन ए, साथ में इसको विटामिन ए की फर्स्ट डोज देंगे, ठीक है, विटामिन ए की फर्स्ट डोज देंगे। अब ये है कि विटामिन ए की डोज कितनी होगी, कोई बता सकता है? विटामिन ए की डोज होगी, आप लिखिए one lakh international unit, IU बोलते हैं इसको, ये इंपॉर्टेंट है, पूछेगा। First dose of vitamin A कितना दिया जाता है? वन लाख इंटरनेशनल यूनिट। उसके बाद जितनी भी डोज पड़ेगी वो टू लाख की पड़ेगी। कब पड़ेगी? Six month, every six month till five year, ठीक है। विटामिन ए पहली डोज नाइन मंथ में और उसके बाद हर छह महीने पे पांच साल तक दिया जाएगा। कितना? दो लाख इंटरनेशनल यूनिट। ये कैसे देते हैं? ओरली देते हैं। अब इसमें क्वेश्चन आ सकता है कि how many total dose given in, how many total dose of vitamin A given in under national immunization schedule, कितने लाख होंगे, कितने डोज होंगे? भाई ये क्वेश्चन बन सकता है ना कि विटामिन ए के डोज, नंबर ऑफ डोज कितने होंगे, हाँ, और क्वांटिटी कितनी होगी, बताइए। अब हमने बताया ना आपको, कैलकुलेट करके बताइए। पांच साल तक देंगे
जी।
भाई, जब आपका नाइन मंथ में ये दे दिए हैं तो नाइन मंथ का मतलब है कि एक साल में आपको एक ही बार देना पड़ा ना विटामिन ए, नाइन मंथ मान लेते हैं।
जी। जी।
अब अगला जो आएगा दूसरे साल में जाएगा बंदा, तो अगला उसके पास चार साल बचता है ना।
जी।
एक रफ आइडिया कहते हैं, चाहे तो आप उस तरह से निकाल लीजिएगा, नौ में से फिर छः महीना जोड़िए, उसमें एक डोज पड़ेगा, फिर उसमें नौ छः पंद्रह हो गया, नहीं डेढ़ साल पे, फिर उसके बाद छः महीना जोड़िए, इस तरह से करते जाइएगा तो। या फिर एक आसान तरीका ये है कि चार साल बच गए उधर, पहले साल में एक डोज लगी, चार साल उधर, चार साल में हर छः महीना पे एक लगता है तो कितना हो गया, आठ हो गया।
नौ टोटल टोटल नौ
हाँ, यहाँ पे आठ हो गया प्लस एक नौ हो गया, तो यानी टोटल कितनी डोज हुई पांच साल तक नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में नौ डोज आ गई इसकी।
और कितना हो गया आठ, अगर उसकी जोड़ेंगे क्वांटिटी कितनी आ रही है तो आठ दूनी सोलह, सोलह लाख यहाँ हुआ प्लस एक लाख यहाँ हुआ, सत्रह लाख हुआ। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है, समझ गए कि एम्स वाले लेवल के क्वेश्चन है, लेकिन याद रहने चाहिए। फिर भी अगर क्वेश्चन कहीं से पूछ लेता है तो मिस नहीं होने चाहिए, ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है।
सर ये विटामिन ए क्यों?
जी लाइव सेकंड और OPV booster dose, DPT booster dose, ठीक है, और मीजल्स का या फिर एमआर टू आ गया। सेकेंड डोज मीजल्स की आपको 16 टू 24 आवर में, मंथ में, और जो बूस्टर डोज हो गई डीपीटी और ओपीवी की। अब उसके अलावा भी आगे आएगा पाँच साल पे, दस साल पे और सोलह साल पे। तो पाँच साल पे क्या जाएगा? हम्म, डीपीटी।